जय हिंद दोस्तों, क्या आप टीजीटी पीजीटी एग्जाम की तैयारी संस्कृत विषय से कर रहे हैं? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। हम प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेकर के आ गए हैं। बहुत महत्वपूर्ण इसमें प्रश्न है और आपके पूरे सिलेबस के अनुसार यहाँ पर प्रश्न उत्तर दिए हैं। तो कमेंट बॉक्स खोल लीजिए, उत्तर बताने के लिए तैयार हो जाइए और कीजिए अपना आकलन, कितनी है आपकी तैयारी आज यहाँ पर पता चलेगा। चलिए तो हम शुरुआत करने जा रहे हैं। पहला प्रश्न है, अभवत रूप है। अभवत रूप कौन से लकार का है और कौन सा वचन है? तो आपको बता दें कि जब अपन बात करते हैं, ये यहाँ पर लकार दिए हुए हैं, जैसे लंग लकार दिया गया है, लुंग लकार। तो लंग लकार आपको बता दें कि यह प्रयोग होता है भूतकाल के लिए, ठीक है ना। और इसमें प्रथम एक वचन में बनता है अभवत, ऐसे बनते अभवत, अभवताम, अभवन, अभवा, अभतम, अभवत, अभवम, अभवाव, अभवाम, इस प्रकार से उसके रूप बनते हैं। तो लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन यहाँ पर हो जाएगा। और देखें, मिल संगमे का लट लकार अन्य पुरुष एक वचन का रूप है, ठीक है ना, ठीक है ना। मिल संगम का लट लकार के अन्य पुरुष का एक वचन रूप क्या बन जाएगा? तो इसमें बनता है मिलती, लट लकार में, ठीक है ना। क्या बनता है? प्रथम पुरुष कह लो या अन्य पुरुष, एक ही बात होती है। तो मिलती, मिलता, मिलंती, इस प्रकार से रूप चलेंगे। सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न आ गया, पौर्वशाला का समास विग्रह होगा। पौर्वशाला का समास विग्रह क्या होगा? जल्दी से बता दीजिएगा दोस्तों। कमेंट फटाफट करना है, वीडियो को लाइक जरूर कर दें, शेयर कर दें। चलिए, तो पौर्वशाला का समास विग्रह होगा पूर्वस्याम शालायाम भव। उसके पहले दोस्तों आपको एक बात बता कि हम आपकी संपूर्ण तैयारी के लिए आपके लिए आए हैं संस्कृत साहित्य एवं व्याकरण की संपूर्ण टेस्ट सीरीज, जिसमें आपके सिलेबस में जो जो हैं सब, व्याकरण हो, साहित्य हो, काव्य शास्त्र हो, भाषा विज्ञान हो, सब कुछ इस टेस्ट सीरीज में 2500 से अधिक प्रश्न लिए गए हैं। टेस्ट है टॉप 50 स्टडी पर आपको हमारे टेस्ट मिलेगा, मात्र एक सौ उनतीस रुपये में आप ये खरीद सकते हैं। विशेष ऑफर है, तो अभी तक ना ले पाए हो तो चूके ना दोस्तों। कोई दिक्कत आपको आती है खरीदने में तो आप हमारे इस नंबर पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। ये हमारा नंबर दिया गया है, इस पर संपर्क करें। व्हाट्सएप पे आपको इस पर मैसेज करना है और उसका मैं रिप्लाई दे दूंगा। तो व्हाट्सएप पे मैसेज करना है, इस बात का ध्यान रखें। और टॉप 50 स्टडी ऐप को डाउनलोड करें, उसके बाद कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये ऐप आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। टॉप 50 स्टडी के नाम से इस प्रकार का हमारा आइकन है और ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको तुरंत ये टेस्ट सीरीज मिलेगी केवल एक सौ उनतीस रुपये में। 2500 से अधिक प्रश्न हैं, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, विशेष ऑफर आपके लिए लेकर के आए हैं। तो समय ना गंवाएं और आज से ही टेस्ट देना प्रारंभ करें। दोस्तों बहुत सारे मित्र आपके निरंतर टेस्ट सीरीज को लेकर के टेस्ट दे रहे हैं, आप भी ना चूकें और अभी से बिल्कुल टेस्ट देना प्रारंभ कर दें। टेस्ट लगाएंगे, बहुत अच्छा आपको पेपर के पहले अभ्यास हो जाएगा, आपको आपकी गलतियां पता चलेंगी, तो ज़रूर दें।
डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दी है, आप डाउनलोड करने की, आप वहाँ से कर सकते हैं। द्वियोमनम में समास है। अगला प्रश्न है, द्वियोमनम में समास है, कौन सा है? इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। इसमें लोग क्या देखते हैं कि प्रथम पद क्या है, तो उन्होंने कहा भैया कि प्रथम पद तो यहाँ पर संख्यावाची है, द्वि है, तो वो लगा देते हैं दिगु समास, बल्कि इसका दिगु समास उत्तर नहीं है। इसका उत्तर है अव्ययी भाव समास। क्यों? क्योंकि नदी बीस जो सूत्र होता है, ठीक है ना, नदी बीस सूत्र है, इससे नदियों के अर्थ में, नदियों के नाम में, नदी अर्थ में क्या अव्ययी भाव समास होता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। पंचगंगम आ जाए, द्वियोमनम आ जाए, तो इन सब में अव्ययी भाव समास लगाना है। और सारी चीज़ें आपको पढ़नी है तो हमारा एक ऐप पर कोर्स भी मिलेगा आपको संस्कृत का, हिंदी का, तो आप वो भी ले सकते हैं। केवल तीन सौ निन्यानवे रुपये में कोर्स उपलब्ध है दोनों चीज़ों का। पठितवत में प्रत्यय है, पठितवत में कौन सा प्रत्यय है जल्दी से बता दें। पठितवत, पठित बत में आपको बता दें बतु प्रत्यय है, इसमें से बत बत बचता है। अगला है भीत्यार्थानाम भय हेतु सूत्र से संबद्ध है। भीत्यर्थानाम भय हेतु कौन सी कारक से संबंधित है, जल्दी बताना है कौन सी विभक्ति से है। तो आपको बता दें कि आपको बताया था पंचमी भयेन, एक सूत्र हमने अपने कोर्स में पढ़ाया है, जिन लोगों ने कोर्स लिया है पढ़ चुके होंगे। पंचमी भयेन अर्थात भय के अर्थ में पंचमी विभक्ति होती है, और अपादाने पंचमी, तो अपादाने पंचमी है, ठीक है ना। तो भय के अर्थ में पंचमी होती है, तो अपादान यहाँ पर हो जाएगा। पितरऊ में समास है, पितरऊ फटाक से कमेंट करना दोस्तों, मैं कम समय दे रहा हूँ, कम समय में ज़्यादा प्रश्न हमें पढ़ने हैं, पूरी तैयारी आपको करनी है। और इससे अच्छे अच्छे प्रश्न हमारी टेस्ट सीरीज जो केवल आपको एक सौ उनतीस रुपये में ऐप पर मिल रही है उसमें है, तो आप वो भी लगाइए, यहाँ भी पढ़िए। तो पितरऊ का विग्रह करते हैं माता च पिता च, द्वंद्व समास हो जाता है, माता पिता द्वंद्व हो रहा है आपस में, ठीक है। कामी स्वताम पश्यति, यह सूक्ति है, कहाँ से ली गई है सूक्ति? कामी स्वताम पश्यति, तो आपको बता दें दुष्यंत की, ठीक है ना, दुष्यंत की सूक्ति है, अभिज्ञान शाकुंतलम से ली गई है। विक्रोम वर्षीयम है, जल्दी बता दीजिए विक्रोम वर्षीयम क्या है? चंपू काव्य है, खंड काव्य है, नाटक है या त्रोटक है, क्या है विक्रोम वर्षीयम? तो आपको बता दें कि विक्रोम वर्षीयम किसकी रचना है, पहले तो ये बता दें कालिदास जी की रचना है, और एक क्या है? तो यह है एक नाटक, कालिदास जी द्वारा रचित नाटक नाटक है। मेघदूतम किस प्रकार की रचना है? मेघदूत किस प्रकार की रचना है? महाकाव्य है, उपन्यास है, खंड काव्य या फिर चंपू काव्य है। तो आपको बता दें कि मेघदूत जो रचना है वह किसके अंतर्गत आती है? तो वह आती है खंड काव्य के अंतर्गत। खंड काव्य में भी आती है गीति काव्य के अंतर्गत, ठीक है ना, याद रखिएगा मेघदूत। मम्मट के अनुसार काव्य प्रयोजन नहीं है। मम्मट किसको निम्न में से काव्य का प्रयोजन नहीं मानते हैं? चार ऑप्शन दिए हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो ऐसे डेली आपको मिलते रहेंगे, कोई भी वीडियो ना छूटे। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं, इस वीडियो को लाइक तुरंत कर लें, ठीक है। तो अब आपको बताते हैं कि मम्मट के अनुसार काव्य का प्रयोजन प्रतिभा नहीं है, बाकी यश, अर्थ और अनिष्ट का नाश है। अर्थो सत्यार्थ भिन्नानाम वर्णानाम सा पुनः श्रुति किस अलंकार से संबंधित है? अर्थो सत्यर्थ भिन्नानाम वर्णानाम सा पुनः श्रुति। तो दोस्तों जल्दी से बता दें, ये दोस्तों हमारा पहला सेट है प्रैक्टिस सेट। ऐसे आपके लिए लगातार 10 सेट आने वाले हों, जिन्होंने 10 सेट लगा ली उनकी तैयारी बड़ी मजबूत होने वाली है, तो चूकना नहीं है। तो इसका उत्तर आपको बता दें कि यह हो जाएगा यमक अलंकार का है। अभिज्ञान शाकुंतलम में शकुंतला को शाप किसने दिया? किसने दिया भाई शकुंतला को शाप अभिज्ञान शाकुंतलम में? तो आपको बता दें कि अभिज्ञान शाकुंतलम में शकुंतला को श्राप देने का पूछा दुर्वासा। दुर्वासा ऋषि थे, इन्होंने शकुंतला को शाप दे दिया कि तुम्हारा जो पति है वह तुम्हें भूल जाएगा, तभी तो वो वहाँ पर गई और उसको भूल गया, जो अंगूठी थी वो भी उसकी खो गई। तो इस प्रकार से शाप दिया था दुर्वासा ऋषि ने। निम्नलिखित अवतरण में किसके विशेषण हैं? अति शुद्ध स्वभावमपि कृष्ण चरित्रम अकर्मपि हस्तस्थित सकल भुवन तलम राजानाम अद्राक्षीत। किसके विशेषण हैं? जल्दी से बता दीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, ये विशेषण आपको बता दें, ये हैं शूद्रक के। किसके हैं? शूद्रक के। शिशुपालवध के रचयिता कौन है? कई बार पूछी गई रचना है, वेरी वेरी आईएमपी है, सरल है, इसलिए मैं चाहूँगा जल्दी से आप उत्तर दे दीजिएगा कमेंट में फटाक से। तो आपको बता दें शिशुपालवध रचना है माघ कवि की। इसके लिए हमने ट्रिक बताई थी कि ये याद रखना है, शिशुपाल का वध माघ महीने में हुआ था। इससे आप समझ जाएंगे इनकी एकमात्र रचना शिशुपाल वध माघ कवि की है। सांख्य कारिका के रचयिता कौन है? सांख्य कारिका कवि एवं रचनाओं से संबंधित बहुत सी क्लास हम दे चुके हैं, अपने ऐप पर भी दे चुके हैं और यूट्यूब पर भी। तो इसमें मैं चाहूँगा कि कोई गलती आपसे ना हो, जल्दी बता दें। तो इसके रचयिता है ईश्वर कृष्ण। कौन है? ईश्वर कृष्ण।
सांख्य के निम्नलिखित तत्वों में चेतन तत्व कौन सा है? कौन सा चेतन तत्व है सांख्य के तत्वों में? तो सांख्य कारिका के रचयिता हैं ईश्वर कृष्ण। अगला है, सांख्य के निम्नलिखित तत्वों में चेतन तत्व कौन सा है? सांख्य के जो तत्व यहाँ पर दिए गए हैं उनमें से चेतन तत्व कौन सा है वो आपको बताना है। थोड़ा सा दिमाग ही लगा लेंगे तो आप समझ जाएंगे। तो आपको बता दें कि बुद्धि को अचेतन तत्व मानते हैं सांख्य, अहंकार भी अचेतन है, मन भी अचेतन है, लेकिन जो पुरुष है वह कैसा है? चेतन तत्व है। और फटाफट कमेंट करते जाइएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, इतना काम आपको करना है। जिसने अभी तक ना किया हो लाइक कर लें। आदातम रूप है, आदातम कैसे बनता है? तो आपको बता दें कि ये अदातम जो है लुंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का है, ठीक है ना। प्रकृति से साक्षात उत्पन्न है, प्रकृति से साक्षात उत्पन्न कौन है? जल्दी बताइएगा। महत, ठीक है ना, इसका उत्तर हो जाएगा। मेपोल सिद्धांत में मेपोल क्या है? मेपोल जो सिद्धांत है इसके बारे में आपने पढ़ लिया होगा, तो इसमें जो मेपोल है वह क्या है, इसका उत्तर आपको देना है। तो आपको बता दें कि मेपोल सिद्धांत में जो मेपोल है वह एक खंभा है, ठीक है। और प्रश्नों पर चर्चा करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों टेस्ट सीरीज के बारे में बता चुके हैं, लेकिन हम आपको बता दें हिंदी एवं संस्कृत के संपूर्ण कोर्स के बारे में, जिसमें पूरी हिंदी और संस्कृत आपको कवर कराई जा रही है। साथ ही साथ इस कोर्स में आपको हम बता दें विशेष बात यह है कि आपके लिए लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड वीडियो पूरे संस्कृत के, हिंदी के, साथ में मॉडल टेस्ट पेपर अभी आप इसके साथ फ्री मिल रहे हैं, आपको टेस्ट भी फ्री मिलेंगे, अभ्यास प्रश्न पत्र भी मिलेंगे और पीडीएफ नोट्स भी आपको इस कोर्स में फ्री मिल रहे हैं। टॉप फिफ्टी स्टडी ऐप को आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, तुरंत जा कर के आपको डाउनलोड कर लेना है बिना समय को गवाए। और डाउनलोड कर लिया है और कोई लेने में दिक्कत आ रही है तो इस वीडियो में पहले अपना नंबर आपको दे चुका हूँ। ये देखिएगा, ये मेरा नंबर है, आप नोट कर सकते हैं और इस पर आपको व्हाट्सएप मैसेज करना है और उसके बाद मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो तुरंत आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। टॉप फिफ्टी इस प्रकार के आइकन के नाम से आएगा, तो आप जा कर के इस कोर्स को ले सकते हैं, टेस्ट सीरीज को ले सकते हैं, जो आपको उपयोगी लगे ज़रूर। अगला है, क्या ग्रिम नियम का त्रिभुज निम्नवत है? देखिएगा ग्रिम नियम का त्रिभुज दिया है, कैसा है, ठीक है या गलत है, इनको भी आप पढ़ लीजिएगा। तो आपको बता दें कि इसका जो उत्तर यहाँ पर हो जाएगा ग्रिम नियम से संबंधित ऐप तो आप डाउनलोड करने के लिए वीडियो को देखने का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या डायरेक्ट भी आप प्ले स्टोर पर जाकर के कर सकते हैं। हाँ, तो आपको बता दें कि यहाँ पर हो जाएगा कि ये बिल्कुल गलत है, ठीक है ना, इसका उत्तर ये हो जाएगा। आगे देखते हैं, समुद्रम में कौन सा समास है? समुद्रम जल्दी से बता दीजिएगा, समुद्रम में कौन सा समास है?
हाँ बिल्कुल सही आप पहचान रहे हैं। समुद्रम में आपसे समास पूछा जाए, संधि और समास को मैंने बहुत अच्छे तरीके से अभी मैं जिस कोर्स के बारे में आपको बता रहा था तीन सौ निन्यानवे वाला हिंदी प्लस संस्कृत का, जो कि हमारे ऐप पर उपलब्ध है, उसमें बहुत अच्छे तरीके से आपको पढ़ाया हुआ है ट्रिक के साथ। तो जल्दी से आप बता देना। तो आपको बता दें अव्ययी भाव समास है। कौन सा है? अव्ययी भाव। पीताम्बरम शब्द में कौन सा समास है? पीताम्बरम समास बताना है जल्दी से। हाँ बिल्कुल सही, कमेंट करते जाएं, मैं देखता जा रहा हूँ कौन बच्चे सही उत्तर दे रहे हैं। तो आपको बता दें पीतम अंबरम यस्य सह सह पीताम्बरः, इसका विग्रह होता है पीतम अंबरम यस्य सह, बहुव्रीहि समास है, पीला है वस्त्र जिनका। सांख्याभिमत में कितने तत्व प्रकृति और विकृति हैं? जो सांख्य अभिमत है उसमें कितने तत्व को प्रकृति और विकृति माना है वह आपको बताना है। तो सात तत्वों को उन्होंने प्रकृति और विकृति माना है। षड दर्शन से संबंधित प्रश्न है। सांख्य मतानुसार अव्यक्त है। अव्यक्त क्या है? सांख्य मत के अनुसार जिसको व्यक्त नहीं किया जा सकता है। तो आपको बता दें कि प्रकृति कैसी है? अव्यक्त है। सांख्य दर्शनानुसार प्रकाश से संबद्ध है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। सांख्य दर्शन के अनुसार प्रकाश से संबद्ध है, क्या हो जाएगा इसका उत्तर? तो ये हो जाएगा सत्व गुण। प्रकाश से संबद्ध क्या है? वेदांत सार में वेदांत किस मत का निरूपण है? जल्दी से कमेंट में उत्तर देते जाइए। जो वेदांत है वह किस मत का निरूपण है वेदांत सार में? तो आपको बता दें वेदांत सार में वेदांत अद्वैतवाद का निरूपण है, ठीक है ना। किसका है? अद्वैतवाद का। एक साथ मैं आपसे प्रश्न पूछूंगा, चाहूंगा कमेंट में उत्तर देना कि अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन हैं, ठीक है। और देखें वेदांत सार के अनुसार क्रम में पंचभूतों की उत्पत्ति का क्रम है। वेदांत सार के अनुसार जो पंचभूत हैं उनकी उत्पत्ति का आपको क्रम बताना है। चार ऑप्शन दिए हैं, जल्दी से ए बी सी डी का उत्तर आप यहाँ पर दे सकते हैं और बता सकते हैं, जल्दी कीजिएगा। क्या हो जाएगा? तो क्रम आपसे पूछा गया है तो आपको बताना है पहले आकाश, वायु, तेजस, जल, पृथ्वी, ये है पंचभूतों का क्रम वेदांत सार के अनुसार, ठीक है। निम्नलिखित सूक्ति किस रचना से ली गई है? सूक्तियों से संबंधित कम से कम दो प्रश्न तो पूछे ही जाते हैं, तो आप बता दीजिए सूक्ति किस रचना से ली गई है। ऐसा क्रीडति कूप यंत्र घटिका नायक प्रसक्तो विधि।
जल्दी बता दीजिए। एषः कीणति कूपयंत्र घटिका न्याय प्रसक्तो विधि। जल्दी से बता दें, ये सूक्ति किस ग्रंथ से ली गई है? तो ये आपको बता दें स्वप्नवास दत्तम से ली गई है। किससे? स्वप्नवास दत्तम। मृक्षकटिकम का नायक, तो मृक्षकटिकम का नायक आपको बताना है। मृक्षकटिकम मतलब होता है, मृक्ष मतलब मिट्टी की, कटिकम मतलब गाड़ी, ठीक है ना। वैसे तो वो वैश्या जो है वह सोना देती है कि आप इसको स्वर्ण की एक गाड़ी बनवा के दे दें, तो लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि इसका नायक कौन है। शूद्रक जी की रचना है, पहली बात तो आपको ये रहना है याद। और ये इसके नायक हैं चारुदत्त। कौन है? चारुदत्त। दोस्तों चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, अभी तक ना जुड़ पाए हों, बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। मृक्षकटिकम की कथा किसमें समायोजित है? किसमें है? उच्छ्वासों में है, सर्गों में है, अंक में है, किसमें है? उद्योत में है, किसमें है? चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। मृक्षकटिकम की कथा किसमें अंकित है? तो अंक हमने पहले ही बोल दिया, अंक में है। किसमें है? अंक में। और देखें, आ पारिशोध विदुषाम ना साधु मन्ये प्रयोग विज्ञानम बलवादपि शिक्षिता नामात्म प्रत्ययम चेतनम। यह श्लोक किस काव्य का है? जल्दी बता दीजिएगा कौन से काव्य का है। थोड़ा कठिन है लेकिन आपको बता दें इन्हीं दो में से उत्तर है। तो आपको बता दें यह है कालिदास जी की सुप्रसिद्ध नाट्य रचना अभिज्ञान शाकुंतलम का है। किसका है? अभिज्ञान शाकुंतलम। धीवर प्रसंग अभिज्ञान शाकुंतलम के किस अंक में है? धीवर का प्रसंग जो है वह कौन से अंग में है? अभिज्ञान शाकुंतलम के किस अंक में है? जल्दी बता दें। धीवर प्रसंग पढ़ा होगा, पेपर नजदीक है तो आपको बता दें षष्ठ मतलब छठवें अंक में है। अभिश्रमोयम लोकतंत्राधिकारः इस युक्ति से युक्त नाटक है। किस नाटक की युक्ति है? फेमस युक्ति है, कई बार पूछी जाने वाली है, ठीक है, इसलिए गलती नहीं करना, जल्दी से बता दीजिए। अभिश्रमोयम लोकतंत्राधिकारः किसकी युक्ति है? तो ये है अभी हम जिसकी चर्चा कर रहे थे, कालिदास जी का सुप्रसिद्ध नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम की। इसमें शकुंतला और दुष्यंत का वर्णन किया गया है। पंचीकरण का निरूपण करता है। कौन सा दर्शन है? षड दर्शन को अच्छे से पढ़ लेना। तो कौन सा दर्शन है जो पंचीकरण का निरूपण, पंचीकरण का निरूपण करने वाला जो दर्शन है, तो इन चार में से इसका सही उत्तर हो जाएगा। हाँ बिल्कुल सही, कमेंट फटाफट करना है, समय को बचाना है और कमेंट को आपको करना है। तो वेदांत हो जाएगा। क्या है? वेदांत।
तत्वमसि है, क्या है? तत्वमसि, तत्वमसि क्या है यह एक? तो आपको बता दें कि यह महावाक्य है। पुत्तलिका नृत्य से संस्कृत नाटक की उत्पत्ति मानने वाला विद्वान है। किसने पुत्तलिका नृत्य से संस्कृत नाटक की उत्पत्ति मानी है? वो विद्वान है डॉक्टर पिसेल। कौन है? डॉक्टर पिसेल। इनको याद रखना, इनके नाम को याद रखना। ओदनम भुंजानो विषम भुंगते उदाहरण है। ओदनम भुंजानो विषम भुंगते उदाहरण किसका है? कहीं ये चिन्ह दिख जाए तो इसको उत्तर मत समझ लेना, ठीक है ना, वो है ही पीडीएफ में ऐसा। तो ओदनम भुंजानो विषम भुंगते किसका उदाहरण है, वो सूत्र आपको बताना है। बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, तथायुक्तम च नीमसितम का है। दोस्तों बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर संस्कृत के अपलोड हैं, आप जुड़ गए होंगे टॉप फिफ्टी स्टडी से। टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाएँ, वहाँ पर भी क्लास के पहले लिंक भेजते हैं, पीडीएफ नोट्स मिल जाते हैं। ऐप को डाउनलोड ना किया हो तो टॉप फिफ्टी स्टडी ऐप को ज़रूर से डाउनलोड कर लेना दोस्तों, बहुत उपयोगी आपको वहाँ पर सामग्री मिलेगी। हमारी टेस्ट सीरीज जो केवल एक सौ उनतीस रुपये में आपके टीजीटी पीजीटी के लिए मिल रही है वो मिल जाएगी, सब कुछ वहाँ पर हमारे ऐप पर मिलेगा। फिर अगला है हरिम भी वर्तते। वाक्य में हरिम में द्वितीय विभक्ति का कारण है। क्या है द्वितीय विभक्ति का कारण इस वाक्य में? हाँ, तो क्या इसको तोड़ दें तो अपन क्या निकलेगा? हरिम अभिवर्तते। अब चूंकि यहाँ पर पूछा गया है कि द्वितीय विभक्ति का कारण क्या है, तो यहाँ पर मेन कारण क्या है कि अभी का प्रयोग हुआ है, और अभी उपसर्ग जहाँ पर प्रयोग हो जाता है तो वहाँ पर द्वितीय विभक्ति होती है। सह के योग में कौन सी विभक्ति है? कई बार पूछा गया है सह के योग में विभक्ति। दोस्तों इससे अच्छे अच्छे ऐसे क्वेश्चन केवल एक सौ उनतीस रुपये में पच्चीस सौ प्लस क्वेश्चन की test series top fifty study app पर उपलब्ध है। वो लोग आप टेस्ट दें, बहुत सारे बच्चे दे रहे हैं, बहुत अच्छे नंबर भी ला रहे हैं। तो मैं इसलिए दो तीन बार आपसे निवेदन कर रहा हूँ कि आप चूक नहीं जाएं। तो सह के योग में आपसे विभक्ति पूछी जाए तो आपको बता दें सह, साकम, सार्धम, इनके योग में तृतीया विभक्ति आती है। कौन सी? तृतीया। रूपकों में स्त्रियों की भाषा होती है। रूपकों में स्त्रियों की भाषा कौन सी होती है? तो रूपक की जब बात आएगी उसमें स्त्रियों की भाषा प्राकृत होती है, क्योंकि प्राचीन समय में प्राकृत जो थी वह आम बोलचाल की भाषा थी और sanskrit sahitya की भाषा थी, ठीक है ना। और पहले हाँ, निम्नलिखित में से किसने मतानुसार संस्कृत गद्य काव्य के अंतर्गत प्रबंध कल्पना कार्था और आख्यायिको कल्पना, हाँ, आख्यायिकोपल लब्ध्यार्था का विभाजन हुआ है?
किसके अंतर्गत हुआ है? इसमें से चार ऑप्शन हैं आपके पास। थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी आपको बताना है तो आपको बता दें ये हुआ है दंडी। ठीक है ना? दंडी के गद्य काव्य के अंतर्गत हुआ है। तर्क भाषा के अनुसार कारणों की संख्या आईएमपी प्रश्न है। तर्क भाषा के अनुसार कारणों की संख्या कितनी है? जल्दी से बता दें, तर्क भाषा के अनुसार कारण कितने हैं? बिल्कुल सही, तीन कारण हैं। ठीक है ना? कितने हैं टोटल? तीन। आगे, ध्वनि परिवर्तन तो जिह्वानर्तन है के बारे में आपका क्या मत है? या ठीक है कि नहीं भैया कि ध्वनि परिवर्तन परिवर्तन जो है वह जिह्वावनर्तन है? कैसी है यह उक्ति? तो आपको बता दें कि ऐसा प्रश्न आ जाए तो आपको बताना है कि उक्ति ठीक है, गलत नहीं है, लेकिन एकांकी है। ठीक है ना? एक अपेक्षा से कथन किया जा रहा केवल। ध्वनि परिवर्तन का अभ्यंतर कारण है। ध्वनि परिवर्तन का अभ्यंतर कारण क्या है? तो ध्वनि परिवर्तन का अभ्यंतर कारण इनमें से आता है काल प्रभाव। क्या है? काल प्रभाव। क्या ध्वनि परिवर्तन के लिए बर्नर ने ग्रिम नियम में सुधार किया है? बताइए, हाँ या नहीं? ध्वनि परिवर्तन के लिए बर्नर ने ग्रिम नियम में सुधार किया है क्या? तो आपको बता दें, हाँ किया है। रुधिर आवरणे का लट लकार अन्य पुरुष एक वचन का रूप है। रुधिर आवरणे, इसका लट लकार का अन्य पुरुष का एक वचन रूप क्या बनेगा? जल्दी से बता दें। तो आपको बता दें रुधिर आवरणे, तो रुधिर का यहाँ पर बन जाएगा लट लकार अन्य पुरुष एक वचन, हाँ रुणद्धि, क्या बन जाएगा? रुणद्धि। कर्ता का ईप्सितमम कारक कहलाता है। इसको बहुत अच्छे से पढ़ाया है दोस्तों। हमारा जो कोर्स है संस्कृत वाला, हिंदी वाला, उसमें जो बच्चे कक्षाएं पढ़ रहे हैं वो इस वीडियो को देख रहे हो तो उन पर गलती नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये पढ़ा चुके हैं, बहुत अच्छे से पढ़ाया था कि याद रखना, कर्तुरीप्सितमम कर्मः, कर्ता को जो ईप्सितम होता है वह क्या है? कर्म है। दा धातु में यत प्रत्यय का शुद्ध रूप होगा। दा धातु में यत प्रत्यय का शुद्ध रूप क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, दा धातु में यत प्रत्यय लगाने से जो बनता है वह कौन सा बनता है? देयम। दोस्तों हम एक वीडियो लाए थे टॉप फिफ्टी प्रत्यय, टॉप पचास प्रत्यय का एक वीडियो लाए थे, आपने ना देखा हो तो चैनल पर जाके ज़रूर देख लेना, बहुत सारे प्रत्यय आपके क्लियर हो जाएंगे। ऐप पर भी हमारे वो हमने वीडियो अपलोड कर दिया था साथ में, तो फ्री उपलब्ध है, आप देख सकते हैं। पच धातु में ता प्रत्यय लगाकर रूप बनेगा। पच धातु में ता प्रत्यय लगा करके कौन सा रूप बनता है?
तो इसका उत्तर हो जाएगा सही पक्वाहा। कौन सा रूप बनता है? पक्वाहा। आगे, गणपति में अण प्रत्यय का रूप होगा। गणपति में अण प्रत्यय लगाने से कौन सा रूप बनता है? तो बनता है गाणपतम, ठीक है ना। लावणिक का स्त्रीलिंग रूप होगा। लावणिक का स्त्रीलिंग बिल्कुल सही आप पहचान रहे हैं कि यहाँ पर हो जाएगा लावणी की। थोड़ा सा स्पीड लेते हैं। लौकिका नाम ही साधु नाम अर्थ बागनुवर्तते ऋषीणाम पुनधाराणाम वाचमर्थोनुधावती। यह उपरोक्त श्लोक किस ग्रंथ से है? श्लोक दे दिया है, ग्रंथ का नाम बताना है तो आपको बता दें, आपने इतने डिटेल में तो नहीं पढ़ा होगा, फिर भी कुछ मैन मैन पढ़ लेना है। उत्तर रामचरित से है। और देखें, कस्यास्त्यंतम सुखमुपनतम दुखमेकांततो वह नीचैर्गत्यस्तु परिच दशा चक्र नेमी क्रमेण। यह इस श्लोक का संदेश है। इस श्लोक का भाव है कि सुख दुख परिवर्तनशील है। ऐसा नहीं है कि हमेशा सुखी रहे या हमेशा दुखी रहे, परिवर्तनशील है, ठीक है। और देखें, बाण का काल कौन सा है? बाण का काल कौन सा है, जल्दी से बता दीजिएगा। हाँ बिल्कुल सही, सप्तम शताब्दी का पूर्वार्ध है, ठीक है ना। महाकवि बाण हैं, इनका काल पूछ लें, समय पूछ लें तो आपको बताना है कि सातवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में हुए हैं। बहुत अच्छा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ गए हैं दोस्तों दोनों, इन पर हम चर्चा करें उससे पहले एक बार बता कि आप देरी ना करें दोस्तों, चूके ना, ये टेस्ट सीरीज बहुत उपयोगी आपके लिए होगी, बहुत आपके अभ्यास हो जाएंगे और निश्चित आप टीजीटी पीजीटी सफलता प्राप्त जरूर करेंगे अपने एग्जाम में संस्कृत से। तो अभी आपको डाउनलोड ना किया हो तो कर लें, और कर लिया हो तो टेस्ट सीरीज ना ले पाए हो तो ले लें, कोई दिक्कत आए तो मैंने अपना नंबर आपको बताया nine six nine one eight double nine one seven two. आप इस नंबर पर हमसे चैट कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, ठीक है ना, nine six nine one eight double nine one seven two, इसको नोट कर लीजिए। आप चैट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, या फिर ऐप डाउनलोड करेंगे तो बहुत सारे बच्चे डायरेक्ट हमसे बात करते हैं चैट ऑप्शन में जा कर के, तो ऐप के चैट ऑप्शन में जा कर के आप हमसे बात कर सकते हैं, कोई समस्या आती है लेने में। वैसे आप लोग जानकार हैं, ले लेंगे। संस्कृत के व्याकरण हो, साहित्य हो, काव्य शास्त्र हो, सब कुछ आपको इस टेस्ट सीरीज में मिलेगा और आप निरंतर अभ्यास करके बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं।
Take care.
बहुत प्रसिद्ध परिभाषा, तद्दोषो शब्दार्थो सगुण सगुणा वनलंकृति पुनः क्वापी। लक्षण किस चीज का है? तद्दोषो शब्दार्थो, हाँ, कि अदोषो, तद अदोषो मतलब अधोष, अदोषी होना चाहिए, दोष से रहित हो, शब्दार्थ से सहित हो और गुणवान हो, ठीक है ना। वह क्या है? तो वह आपको बता दें कि उसके लिए किसकी परिभाषा है। तो यह परिभाषा आपसे पूछ ली जाए तो कमेंट में उत्तर आपको सही देना है, काव्य की परिभाषा है। लेकिन एक काव्य की अलंकृति पुनः कॉपी मतलब अलंकारों से सहित सब कुछ अर्थ लगा लेना, एक काव्य की परिभाषा दी किसने है, एक कमेंट में मैं आपसे उत्तर चाहूँगा कि तद्दोषो शब्दार्थों किसने परिभाषा दी है काव्य की। याद हो तुरंत दीजिए, ढूंढ करके दीजिए, जरूर आप उत्तर बताएं, देखें कितने मित्र सही उत्तर देते हैं। मम्मट के अनुसार काव्य प्रयोजन की संख्या है। मम्मट ने काव्य के कितने प्रयोजन बताए हैं, जल्दी से बता दीजिएगा मम्मट ने कितने प्रयोजन बताए हैं। दोस्तों टेस्ट सीरीज में आपको क्या करना है, लेने के बाद डेली आपको कम से कम दो से तीन चैप्टर कवर करने हैं। आप परीक्षा नज़दीक है, दो से तीन चैप्टर के आप डेली टेस्ट टेस्ट लगाते जाएं और अपनी तैयारी को मजबूती प्रदान करते जाएं, ठीक है ना, इतना करना है। तो मम्मट के अनुसार काव्य के प्रयोजन आपको बता दें तो टोटल हैं काव्य के छह प्रयोजन। अगस्त्य आश्रम में राम के रहने के लिए पर्णकुटी का निर्माण किसने किया था? पर्णकुटी किसने बनाई थी अगस्त्य के आश्रम में राम को रहने के लिए? बिल्कुल सही, और उनके साथी एक ही तो थे जो पूरा काम करते थे, अपने भैया को कुछ नहीं करने देते थे, बड़े भैया का बहुत सम्मान करते थे भाभी का, लक्ष्मण जी ने। कादम्बरी है, कादम्बरी क्या है? आप यदि हमारी रेगुलर कक्षाएं पढ़ रहे हैं डेली तो ये पहले भी आ चुका है कि कादम्बरी क्या है, इससे संबंधित प्रश्न और इसका सही उत्तर दे रहे हैं बिल्कुल कि ये कथा है। क्या है? कथा है। ठीक है दोस्तों, ऐसे बहुत सारे प्रश्न निरंतर हम ला रहे हैं, लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना आपका काम है, बाकी ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहेंगे। एक बहुत अच्छा प्रश्न आया है, वाक्यम रसात्मकम काव्यम, इसके प्रतिपादक कौन हैं? मैं चाहूँगा कमेंट में इसका उत्तर आप दें। अगला वीडियो इसका अगला पार्ट टू आएगा, ये पार्ट वन है हमारे पेपर का, इसमें साठ प्रश्नों पर चर्चा की। अगले पार्ट में हम और पैंसठ प्रश्नों पर चर्चा करके 125 प्रश्न पूरे कंप्लीट हमें करना है, तो अगले पार्ट में हम चर्चा करेंगे। आज इतना ही अभी रहने दे रहे हैं। मैं चाहूँगा इसका उत्तर कमेंट में आप दें। आपको टेस्ट सीरीज लेनी है तो तुरंत टॉप फिफ्टी स्टडी ऐप को आप डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से, कर ही लें, अभी कर लें। वहाँ पर और भी आपको मटेरियल भी मिल जाएगा फ्री फ्री वाले पहले टेस्ट लगा करके देख लें। बहुत कुछ आपको मिलेगा हमारे ऐप पर। टेलीग्राम चैनल भी टॉप फिफ्टी स्टडी नाम से है और इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर ही लेंगे। इसका उत्तर कमेंट में बताइएगा। वाक्यम रसात्मकम काव्यम। अगले वीडियो में आकर के हम पुनः चर्चा करेंगे आगे के प्रश्नों पर। और वीडियो आप तक हम टेलीग्राम पर दे देंगे। जब वो आ जाएगा तो आगे और बहुत सारे प्रश्न हैं। ये तो अपन कुछ लेके आए थे तो अपन चर्चा करते।